हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है चंदा का घर और यहाँ पर चंदा सो रही है और यहाँ पर सो रहे हैं सोनम और सोनम के पापा। तो चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। अरे अरे ये क्या लगता है सुबह हो गई है। अरे वाह कितनी अच्छी सुबह है, चलो चलो उठ जाती हूँ। अरे वाह देखो तो, अरे सोनम कहाँ पर गई? ये तो मेरे पास ही सोई थी। अरे लगता है अपने पापा के पास जाकर सो गई। चलो अच्छा है कि सोनम अभी सो रही है, आज तो मैं और राधा मार्केट जाने वाले हैं। चलो अच्छा है कि सोनम यहाँ पर नहीं है, मैं और राधा अकेले मार्केट जाकर सारी सब्जियाँ ले आएंगे <laughs> वरना सोनम भी जाएगी तो बहुत ही परेशान करेगी। चलो चलो जाती हूँ, राधा आती ही होगी, जल्दी से अपना पर्स लेकर आ जाती हूँ। <laughs> पैसे वगैरह कार्ड वगैरह तो मैंने पहले ही रख लिया था। <laughs> चलो चलो जाकर ले लेती हूँ मेरा प्यारा पर्स, मुझे अपना पर्स बहुत ही ज़्यादा पसंद है। <laughs> ला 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 ला। चलो चलो जाती हूँ, राधा आ ही रही होगी। अरे लेकिन अभी राधा को आ जाना चाहिए था, मैंने कहा था कि सुबह सात ही बजे आ जाना और अभी सात बीस हो रहे हैं। ये लड़की बिना पता नहीं कहाँ पर रह गई। चलो खड़े होकर इंतजार करती हूँ, आ ही रही होगी। और यहाँ पर चंदा रोड पर खड़े होकर राधा का इंतजार करने लगती है। अरे कहाँ रह गई, कब तक खड़ी रहूँ मैं ऐसे, कहाँ रह गई ये? अगर अभी सोनम उठ गई तो सोनम भी जाने का जिद करेगी। अरे राधा कहाँ पर हो तुम? अरे हाँ मैं फोन लगा लेती हूँ। अरे नहीं नहीं जान दो, खामखा परेशान हो जाएगी, शायद आ ही रही हो। चलो इंतजार करती हूँ, आ जाएगी। और यहाँ पर चोर दूर से ही चंदा को घूर रहा होता है। अरे ये क्या, ये औरत तो अपना पर्स वर्स टांग कर रोड पर खड़ी हुई है। अरे वाह, चलो एक काम करता हूँ, इसका पर्स में लेकर भाग जाता हूँ। इसके पर्स में तो पैसे होंगे और वैसे भी मेरे जेब में तो एक भी रुपए नहीं, थोड़े बहुत पैसे आ जाएंगे तो काम आ जाएगा। चल चल जाता हूँ, पर्स छीन लेता हूँ। <laughs> अरे ये क्या, ये चोर तो चंदा के पास जाने लगा। अरे ओ मैडम लाओ दो पर्स दो मुझे, पर्स दो। अरे अरे तुम कौन हो? अरे चोर चोर बचाओ बचाओ मुझे चोर। अरे ज्यादा शोर मचाने की जरूरत नहीं है, सीधे से पर्स दे दो मुझे वरना छोड़ूंगा नहीं। अरे नहीं नहीं मैं तुम्हें अपना पर्स नहीं दूंगी, छोड़ दो मुझे, छोड़ दो। इस पर्स के अंदर मेरे जरूरी सामान है। सोनम के पापा, सोनम के पापा बचाइए। और यहाँ पर सोनम के पापा सो रहे होते हैं। कोई बचाओ मुझे, सोनम के पापा, सोनम बचाओ। अरे छोड़ दो, मेरा पर्स में कुछ नहीं है। अरे कुछ नहीं है तो दे देना मुझे, क्यों इतना तंग कर रही है मुझे, दे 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 दे। अरे कोई है क्या यहाँ पर? चोर चोर मेरा पर्स ही चुरा रहा है, जल्दी मुझे बचाओ। और यहाँ पर ये चोर चंदा को परेशान कर रहा होता है। और यहाँ से राधा भी आ रही होती है। चलो चलो श्याम। अरे अरे यहाँ पर क्या हो रहा है? अरे ये तो चोर है लगता है, दीदी का पर्स चुरा रहा है। अरे चोर गई के चोर चोर चोर। अरे ये क्या, ये कहाँ से आ गई? अरे जाओ यहाँ से जाओ, मैंने तुम्हें कुछ नहीं कहा, भगवान ना बुरा हो जाएगा तुम्हारे साथ। अरे चोर कहीं के छोड़ दो पर्स। अरे राधा बचाओ मुझे, देखो मेरा पर्स छीन रहा है। अरे कोई बचाओ बचाओ मुझे।
चोर चोर चोर। और यहाँ पर राधा चोर चोर चिल्ला रही होती है और पास में आवाज सुनकर सारी औरतें जमा होने लगती हैं। मारो मारो चोर को, मारो जोर से मारो मारो, गंदा चोर गंदा चोर। अरे ये क्या, यहाँ पर तो भीड़ जमा हो रही है, जल्दी से मुझे भागना पड़ेगा। अरे चलो जल्दी चलो, तो चंदा का पर्स चुरा रहा है, भागो ऐसे भागो, चोर कहेंगे, रुको रुको। और यहाँ पर चोर दुम दबाकर भाग जाता है। अरे चोर के ये कहाँ भाग रहे हो, अब दम है तो आओ ना। कुछ औरतों को देखकर दुम दबाकर भाग गए। अरे नेहा, रीमा, तुम्हारा बहुत ही शुक्रिया, तुम लोग ना होते तो शायद आज मेरा पर्स वो चोर लेकर चला जाता। चलो अच्छा है कि वो चोर मेरा पर्स नहीं लेकर गया, बाप रे बाप, वरना पता नहीं क्या अनर्थ हो जाता। और हाँ राधा, राधा तुम्हारा बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया, अगर तुम ना आई हुई होती तो शायद आज मेरा पर्स मेरे हाथ में नहीं होता। अरे दीदी कोई बात नहीं, ये तो मेरा फर्ज था। <laughs> वैसे भी बाजार में जाने के लिए आपने थोड़े बहुत पैसे ही रखे होंगे पर्स में, अगर वो लेकर चला जाता फिर भी कोई बात नहीं होती। अरे नहीं राधा, इसमें मेरे कार्ड है, मेरा पर्स, मेरे सामान जरूरी सब कुछ इसी के अंदर है, चाबियां भी हैं। क्या कहा, बाजार में जाने के लिए इतना सारा सामान? अरे हाँ चंदा, बाजार में जाने के लिए इतना सारा सामान लेने की क्या जरूरत है, वैसे क्या क्या रखे हो तुम अपने पर्स में? अरे क्या कहा, अरे मेरे पर्स में ढेर सारा सामान है, तुम लोगों को मैं क्या बताऊं। क्या कहा, अरे भाई हमें भी दिखाओ तुम अपने पर्स में क्या क्या रखती हो, थोड़ा हमें भी तो आइडिया आए कि पर्स में क्या क्या कैरी करते हैं। <laughs> चलो बताओ। अच्छा अब बताना है कि व्हाट्स इन माय बैग। <laughs> अच्छा ठीक है, मैं तुम लोगों को बताती हूँ कि मेरे बैग में क्या है। क्या कहा दीदी, व्हाट्स इन माय बैग, ये तो बड़ी बड़ी हीरोइनें करती हैं। चलिए चलिए मुझे बताइए। अरे हाँ हाँ क्यों नहीं, नेकी और पूछ पूछ, चलो चलो सब लोग आ जाओ। <laughs> और फिर तभी यहाँ पर सोनम उठ जाती है। हम्म, अरे सुबह हो गई, पापा के खलाटे से तो मुझे नींद ही नहीं आई, मम्मा के पास ही सोना चाहिए था। अरे अरे ये क्या, सारे आंटी लोग यहाँ पर क्यों जमा हुई हैं? चलो चलो मैं जाकर देखती हूँ क्या चल रहा है, चलो चलो जाती हूँ। मम्मा मम्मा आप क्या कर रही हैं? अरे सब लोग यहाँ पर कैसे आए, क्या हुआ मम्मा? <laughs> मम्मा तो कहीं पर जा रही है लगता है, कहाँ पर जा रही हैं मम्मा आप? सोनम तुम, तुम्हें देखकर मुझे याद आया, मैं कब से तुम्हें आवाज दे रही थी, तुम आई क्यों नहीं? क्या कहा, बुला रही थी लेकिन मैंने सुना ही नहीं मम्मा, मैं तो सो रही थी। अरे सोनम तुम्हें पता है एक चोर मेरे पर्स के पीछे पड़ गया था, आज अगर ये लोग ना होते तो मेरा पर्स लेकर चला जाता चोर। क्या कहा चोर? अरे बाप रे बाप, मम्मा उसने आपको कुछ किया तो नहीं, आप ठीक है ना मम्मा? अरे हाँ हाँ सोनम मैं एकदम ठीक हूँ, ऊपर वाले का लाख लाख शुक्र है। वैसे मम्मा आप क्या करने जा रही हैं, कुछ करने जा रही हैं क्या? अरे हाँ Sonam, what's in my bag बताने जा रही हूँ। अरे हाँ हाँ सोनम तुम भी बैठ कर देखो। और यहाँ पर चंदा अपना पर्स खोलकर सभी को दिखाने लगती है कि उसके बैग में क्या क्या है। अच्छा ठीक है मैं बताती हूँ मेरे पर्स में क्या है, ज़्यादा कुछ तो नहीं है लेकिन सिर्फ काम की ही चीज़ें हैं, मैं अभी दिखाती हूँ। और यहाँ पर चंदा अपने पर्स के बारे में बताने लगती है, ये पर्स तो मैंने बाजार से खरीदी थी चार सौ रुपये का, और इसके ऊपर मैंने क्लिप लगाए हैं सुंदर सुंदर हैं। अच्छा ठीक है मैं बताती हूँ मेरे पर्स के अंदर क्या है। अरे हाँ हाँ दीदी बताइए, पहले क्या निकालेंगी आप? ये क्या है? अरे ये तो परफ्यूम है। अरे हाँ राधा ये परफ्यूम है।
क्या कहा, चंदा परफ्यूम लेकर भी चलती है? अरे वाह, मैं तो कभी कभार ही लगाती हूँ। हाँ कभी कभी मैं परफ्यूम लगा लेती हूँ। चलो चलो और दिखाती हूँ मेरे बैग में क्या है। हाँ ये आईब्रो फिलर है। जब से मैंने अपने आईब्रोज बनवाए हैं तब से उसे फिल करती रहती हूँ अच्छे से <laughs> ताकि मेरे आईब्रोज अच्छे दिखे, इसीलिए बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, मैं इसे हमेशा इस्तेमाल करती हूँ। अगर वो चोर मेरा पर्स लेकर चला जाता तो इसे मैं खो देती, बड़ी ही मुश्किल से मिलता है ये। और क्या है मेरे बैग में? अरे हाँ, मेरा मोबाइल फ़ोन, मेरा मोबाइल भी मेरे बैग में ही होता है हमेशा। तो चलो इसे रख देती हूँ और दिखाती हूँ मेरे बैग में क्या है। अरे ये क्या है, इसे निकालती हूँ। हाँ ये तो चाबी है। पता है ये चाबी मेरी तिजोरियों की है, अगर ये गुम जाता तो मेरी तिजोरी खुल ही नहीं पाती। चलो अच्छा है। अरे वाह दीदी, आप तो चाबी भी कैरी करती हैं। हाँ राधा, और क्या है? अरे ये चाबी, क्या कहा, एक और चाबी? अब ये कैसी चाबी है? अरे आंटी ये तो पापा के स्कूटर की चाबी है, मम्मा आप क्यों ली है? अरे सोनम ये दूसरी वाली चाबी है, एक चाबी तुम्हारे पापा के पास ही होती है। अच्छा चलो मैं और दिखाती हूँ मेरे बैग में क्या है। हम्म, ये क्या है? अरे अरे दीदी एक और चाबी, अब ये कैसी चाबी है? अब तो ढेर सारी चाबियां रखती हैं अपने पर्स में। बताइए ना अब ये कैसी चाबी है? बाप रे बाप, एक बाजार में जाने के लिए इतना सारा सामान। अरे राधा दरअसल ये घर की चाबी है, घूमना जाए इसलिए पर्स में ही रहता है सब कुछ। अगर पर्स चुरा ले जाता चोर तो फिर कुछ भी नहीं बचता मम्मा। अरे हाँ सोनम तुम सही कह रही हो। ये हाँ ये सारे लिपस्टिक्स है, <laughs> सारे लिपस्टिक मैं अपने पर्स में ही रखती हूँ। <laughs> थोड़े से लिपस्टिक और थोड़े से और लिपस्टिक्स और साथ में ब्लश भी है। बाप रे बाप दीदी इतना सारा। अरे हाँ राधा, दरअसल मुझे अपने होठों पर लाली पसंद है, इसीलिए मैं हमेशा लिपस्टिक लेकर चलती हूँ और कुछ भी नहीं। अच्छा ठीक है रहने दो, एक चीज़ पर फोकस मत करो। और मेरे बैग में ढेर सारे क्लिप्स भी हैं। अरे मम्मा इसमें से तो आधे जाते मेरे ही तो मेरे पर्स में होने चाहिए। अरे सोनम तुम भी पर्स नहीं है तुम्हारे पास, तुम पर्स लेकर नहीं चलती हो, ये तो तुम यहाँ वहाँ फेंके रहती हो, इसीलिए मैंने रखा हुआ है। चलो मैं और दिखाती हूँ। अरे हाँ ये मेरे दूसरे जोड़ी इयरिंग है, मैं अपने बैग में रखती हूँ। अरे चंदा तुम तो दूसरी जोड़ी इयरिंग भी लेकर चलती हो, बाप रे। अरे ये तो मेरे बैग में पहले से ही रखे हुए थे ताकि कहीं फंक्शन वगैरह में जाऊं और अगर मेरे एक इयरिंग गिर जाए तो दूसरे जोड़ी पहन लूँ। <laughs> दूसरा प्लान बनाकर चलती हूँ मैं, तुम लोगों को क्या पता। हाँ, चंदा आंटी स्मार्ट है, स्मार्ट है, बहुत ही स्मार्ट, चंदा आंटी स्मार्ट है। हाँ हाँ श्याम बेटा तुमने एकदम सही कहा। <laughs> ये श्याम मुझे एकदम अच्छे से पहचानता है। अच्छा ठीक है अब मैं दिखाती हूँ मेरे दूसरे चैन में क्या है, इसमें तो मुझे भी नहीं पता।
अरे हाँ याद आया, रुक जाओ मैं अभी तुम लोगों को दिखाती हूँ। इसके अंदर कुछ जोड़ी रबर बैंड है बाल बांधने के लिए, क्योंकि बाल हमेशा उड़ते रहते हैं और अगर इन्हें ना ले जाऊँ तो बहुत ही ज़्यादा अजीब लगता है। बाल बांधने के लिए बहुत ही ज़रूरी रहते हैं ये रबर बैंड्स। और साथ में थोड़े से कैश भी रखती हूँ मैं। तुम्हें तो पता ही है ना राधा, मैं मोबाइल फ़ोन से पेमेंट नहीं कर पाती हूँ, इसीलिए अपने साथ ढेर सारे कैश लेकर चलती हूँ। अगर वो चोर मेरा पर्स लेकर चला जाता तो ये सारे पैसे मेरे हाथ से चले जाते और फिर सोनम के पापा मुझे छोड़ते नहीं। चलो अच्छा है उस चोर का नाश मिटे। और यहाँ पर चंदा अपने बैग में से सारा सामान निकाल निकाल कर दिखा रही होती है। बाप रे बाप, इतना सारा सामान दीदी। अरे राधा तुम अभी से ही इतना चौंक रही हो, मेरे बैग में तो अभी थोड़े बहुत सामान और बाकी है, ये सब मैं हमेशा लेकर चलती हूँ। बाप रे बाप दीदी, रुक जाओ मैं दिखाती हूँ, अभी थोड़े बहुत सामान तो बाकी ही है। अरे हाँ, इस चेन में मेरे कुछ दवाइयाँ होती हैं, जैसे सर दर्द या फिर चक्कर के, क्योंकि मुझे बाहर जाने के बाद बहुत ज़्यादा सर दर्द होता है, इसीलिए मैं लेकर चलती हूँ इसे। क्या कहा, मेडिसिन, परफ्यूम, लिपस्टिक, बाप रे बाप, मैं तो अपने साथ सिर्फ एक झंडू बम लेकर चलती हूँ और दो सौ तीन सौ रुपये पैसे और कुछ भी नहीं। <laughs> क्या कहा, झंडू बम है? रुको मैं अभी सबको बताती हूँ। अरे अरे सुनो, रुक जाओ रुक जाओ। अरे सोनम मत बताओ। अच्छा ठीक है, तो दस रुपए वाली चॉकलेट कब दे रही हैं आप? हाँ हाँ दे दूंगी, बस ये लड़की भी ना मुझे हमेशा परेशान करती है। अब ज्यादा नहीं, बस थोड़े बहुत ही सामान रह गए हैं। रुको मैं अभी दिखाती हूँ। हम्म, क्या है इसमें? अरे हाँ, ये तो मेरे कार्ड से लाइसेंस है, कुछ, अ, गैस कार्ड है और आधार कार्ड है, सब कुछ इसी के अंदर रखती हूँ मैं। चलो चलो इसे रख देती हूँ। बाप रे बाप, इतना सारा सामान। अरे हाँ देखो तो, बाप रे। अरे ये लोग तो मेरे बारे में बात कर रहे हैं। अरे रुक जाओ, थोड़े और सामान दिखाती हूँ, फिर हो गया। इसके अंदर एक कंघी होता है, उसके बाद कुछ भी नहीं है मेरे बैग में, सब खाली है। बस इतना सामान लेकर चलती हैं दीदी आप। अरे हाँ राधा, कहीं तुम मेरा मजाक तो नहीं उड़ा रही हो? ये कुछ ज्यादा हो गया है ना, क्यों? अरे नहीं नहीं, ज्यादा कहाँ हो रहा है, बस थोड़ा सा ही सामान तो है। बाप रे, आप एक बाजार में जाने के लिए इतना कुछ लेकर जा रही थी, अब मैं दिखाती हूँ कि मैं बाजार में जाने के लिए क्या-क्या लेकर आई थी। <laughs> मैं तो पर्स भी नहीं लेकर आई हूँ, रुक जाओ मैं अभी दिखाती हूँ। ये देखो, <laughs> ये पाँच सौ रुपये मैं अपने ब्लाउज में डालकर लाई थी ताकि गिरे ना। <laughs> और यहाँ पर सभी लोग ये देखकर हंसने लगते हैं। अरे क्या राधा, अरे राधा आंटी आप भी ना।
अरे राधा को तो देखो।
और यहाँ पर सभी लोग बहुत ही खुश हो जाते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you for watching.